हेलो दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं चना दाल और लौकी। इसे बनाना बहुत आसान भी है और ये बहुत healthy भी है। अगर आपके घर पे कोई चना दाल लौकी नहीं खाते हैं तो इस तरीके से बनाइए, सब लोग खाएँगे। यहाँ मैंने चने की दाल को दो से तीन घंटे के लिए भिगोने के लिए रख दिया है और आप इसे तोड़ के देख सकते हैं, बहुत आसानी से टूट रही है। और यहाँ मैं पूरी लौकी नहीं, सिर्फ आधी लौकी ही इसे काम में लेने वाली हूँ, क्योंकि यहाँ मैं सिर्फ दो जनों के लिए चना दाल लौकी बना रही हूँ। यहाँ मैंने दाल को अच्छे से धो लिया है और इसको मैंने कुकर में डाला है और लौकी मैंने बड़े-बड़े पीस कट किए हैं, क्योंकि ज़्यादा बारीक आप कट करेंगे तो वह दाल के साथ में घुट जाएगी और आपको लौकी नज़र ही नहीं आने वाली है बाद में। यहाँ एक टमाटर को मैंने रफली चॉप कर लिया है और ये टमाटर मैं इसके अंदर डालूँगी क्योंकि इसके अंदर टमाटर का टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। और इसी के साथ में आधा चम्मच हल्दी पाउडर, हल्दी ज़्यादा नहीं, और आधा चम्मच नमक, दो ग्लास मैंने यहाँ पानी का डाला है और इसमें मैं लूँगी तीन से चार सीटी। पानी बिल्कुल ज़्यादा मत डालिएगा क्योंकि ज़्यादा पानी डालना भी अच्छी नहीं बनती है। जब तक दाल में सीटी लगती है तब तक हम मसाले तैयार कर लेते हैं। यहाँ मैंने तेज पत्ता लिया है और इसी के साथ में दो से तीन काली मिर्च और लौंग ली है। अदरक को मैंने दरदरा पीस लिया है। दो से तीन हरी मिर्ची आप स्वाद अनुसार ले सकते हैं। साथ ही में मैंने दो दो प्याज को मैंने बारीक चॉप कर लिया है और यहाँ एक टमाटर को मिक्सी में पीस के पेस्ट बना के मैंने तैयार किया है। यहाँ कढ़ाई में मैं सरसों का तेल काम में ले रही हूँ। सरसों के तेल के अंदर ये सब्ज़ी बहुत अच्छी बनती है। तेल गर्म होने के बाद में इसमें तेज़पत्ता और लौंग, काली मिर्ची इसमें डालेंगे। मसाला जैसे ही चटक जाएगा उसके बाद में हरी मिर्ची इसमें डालेंगे और उसके साथ में अदरक, इसको हम थोड़ा सा पकाएंगे और उसके साथ में जाएगा इसके अंदर प्याज। प्याज को हम बहुत अच्छे से इसके अंदर भून लेंगे तब तक इसका बिल्कुल सुनहरा कलर ना आ जाए। ध्यान रखिएगा प्याज जलाने नहीं है, इसको भुनना है सुनहरे कलर आने तक। कुछ देर के लिए हम इसको ढक देंगे, तब तक अपनी दाल चेक कर लेते हैं। ये हमारी दाल बन करके हो गई है तैयार और आप देखिए लौकी हमारी अच्छे से दिख रही है और दाल भी अच्छे से, हमें बिल्कुल घोटनी नहीं है, लेकिन इसको अभी हम थोड़ा सा मैश कर लेंगे ताकि ये थोड़ी सी घुट जाए। और यहाँ हमारे प्याज भी पक कर के हो गए हैं तैयार। थोड़ा सा मैं इसे खुला पका लूँगी ताकि ये और अच्छा कलर इसमें आ जाएगा। आप देख सकते हैं प्याज अच्छे से हो गए हैं। इसी के अंदर मैंने डाल दिया टमाटर का पेस्ट जो मैंने बना करके रखा था, वो इसके अंदर मिलाने के बाद में इसमें जाएंगे कुछ बेसिक मसाले, हींग और इसके बाद में हल्दी पाउडर, क्योंकि हमने थोड़ा हल्दी वहाँ डाला था, थोड़ा यहाँ, धनिया पाउडर, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, भुना हुआ जीरा काली मिर्ची आप डाल, चॉइस है आपकी, अच्छा लगता है डालेंगे तो, और आधा चम्मच नमक। इन मसाले को हम बहुत अच्छे से पकाएंगे तब तक कि ये तेल ना छोड़ दे और टमाटर का सारा कच्चापन निकल जाना चाहिए। ये आप देखिए मैं कितना अच्छे से हिला हिला के इसे पका रही हूँ। आप जितना धीमी आंच में पकाएंगे उतना मसाला बहुत अच्छे से बन करके आएगा।
अब मसालों
में से तेल छूटने लगा है, आपको दिखाई दे रहा होगा। यहाँ मैं दाल और लौकी डाल देती हूँ। इनको हम इसके अंदर बहुत अच्छे से मिलाएंगे और एक बहुत बड़ा सीक्रेट है जो इसके अंदर जाएगा और उससे दाल और चने की दाल और लौकी का बहुत अच्छा मज़ा टेस्ट आने वाला है।
इसमें उबाल आने लग गया है। अभी मैं
और ये है इमली का पल्प। ये इसके अंदर डालने से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, बहुत ही अच्छा लगता है, एक अलग सा टेक्सचर आ जाता है पूरी सब्जी के अंदर। इसे हम मिलाएंगे अच्छे से और कुछ देर के लिए इसमें अच्छे से उबाल आएगा। और इसके साथ जाएगा एक सीक्रेट और, ये मैंने देसी घी लिया है, उसमें जीरा और लाल मिर्च और थोड़ा लाल खड़ी लाल मिर्च डाल के इसका तड़का इसके ऊपर से मारेंगे तो ये भी बहुत अच्छा है। आप बना कर के देखिएगा एक बार मेरे कहने पर इस तरीके से, आपको सब पसंद आएगा और घर में सबको पसंद आएगा। और ये एकदम खड़ी खड़ी अच्छी सी lauki चने की दाल तैयार हो गई है। आप बना के बताइए आपकी कैसी बन के आई है, आप मुझे कमेंट में बिल्कुल बताइएगा। चैनल पे आप नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you guys, bye bye. और ये मेरी गर्मा गर्म चने और लौकी की दाल तैयार है, मैं जा रही हूँ खाने।